Hello friends, welcome to my channel cook with N F YouTuber. Friends, आज हम आप लोगों के लिए cake decoration की वीडियो लेके आए हैं। ये उन लोगों के लिए है जिनको कि डेकोरेशन करना बिल्कुल भी नहीं आता है। तो बहुत ही सिंपल सी, बहुत ही इजी सी आज हम डिज़ाइन डेकोरेट करेंगे इस पर। तो पहले हम स्क्रैपर से इस पर आइसिंग कर लेंगे। तो चारों तरफ बहुत ही अच्छे से हमें आइसिंग कर लेनी है। तो केक को बिल्कुल चिकना करके हम आइसिंग करेंगे। ये केक हमने ब्रेड का बनाया हुआ है और इससे पहले भी जो केक हमने बनाया था वो भी ब्रेड का ही था, क्योंकि ये बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है और ब्रेड का केक बहुत ही ईज़िली बन भी जाता है। जैसा कि हमने पहले भी आपको बताया कि इससे पहले हमने ब्रेड का केक बनाया था, उसी में से ये व्हिप क्रीम मेरे पास काफ़ी बच गई थी, तो हमने केक डेकोरेशन की वीडियो बना ली है। अब यहाँ पे हम इस टाइप का छन्ना लेंगे, तो ये सभी के घर में मौजूद रहता है और इसको इस तरह से हम टॉप के ऊपर रखेंगे और ऊपर खींच लेंगे। इस तरह से रखेंगे और खींच लेंगे तो बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन हमारी बनके तैयार हो जाएगी। अगर ये आपके पास नहीं है तो चाय वाली जो छन्नी होती है उसको भी आप ले सकते हैं, उससे भी डिज़ाइन बहुत ही प्यारी सी बन जाएगी। या छोटा चम्मच जो होता है खाने वाला, उससे भी बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन बन जाएगी, लेकिन बस उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा और इससे बहुत ही ईजिली तौर पे डिज़ाइन हमारी बनके तैयार हो जाती है। तो बस इस तरीके से हम इसको टॉप के ऊपर रखेंगे और ऊपर की तरफ खींच लेंगे इस तरह से। बस इसी तरीके से हमें डिज़ाइन बनानी है और बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन हमारी बनके तैयार हो जाएगी। तो जैसा कि हमने पहले भी कहा था कि व्हिप क्रीम मेरे पास बच गई थी, तो वो जो हमने वीडियो शेयर की है वो मेरी फ़िरोज़ी कलर पे थी, तो वो कलर हमारे पास थोड़ा बच गया था, तो उसी में मैंने थोड़ा सा दो बूंद ग्रीन कलर मिला दिया था और एक ड्रॉप हमने रेड कलर का मिलाया था। तो उन दोनों को मिक्स करके अच्छा से ये प्यारा सा कलर हमारे पास बन गया है। तो यहाँ आप टॉप पे देख सकते हैं कि कितनी प्यारी सी डिज़ाइन हमारी बन गई है। अब इसके ऊपर थोड़ी सी हम इस तरह से डिज़ाइन बना लेंगे। तो बहुत ही सिंपल, हमने जैसा कि आपसे कहा कि बहुत ही सिंपल सा डेकोरेशन हम लेके आप लोगों के लिए आए हैं। तो जिसको नहीं भी डेकोरेशन करना आता है तो वो भी कर लेगा। यहाँ पे जो मेरे पास नोज़ल है इसमें कोई नंबर नहीं पड़ा हुआ था, तो इसलिए हम आपको नहीं बता पाए हैं कि ये कितने नंबर का नोज़ल है। और अगर आपके पास नोज़ल नहीं है, पाइपिंग बैग नहीं है, तब भी आप डिज़ाइन बहुत ही आसानी से बना सकती हैं। जो दूध वाली पैकेट होती है बस उसको थोड़ा सा वॉश कर लीजिए और वॉश करने के बाद उसके अंदर व्हिप क्रीम को डाल करके और थोड़ा सा उसके मुंह पर से कट लगा देना है। तो बस उससे भी सिंपल सी इसी तरीके से डिज़ाइन बन जाएगी। तो ये देखिए बड़ी प्यारी सी डिज़ाइन लग रही है और बहुत सिंपल सी डिज़ाइन है, इसमें कुछ भी नहीं करना है हमको, बस इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा सा हमें फ्लावर टाइप का बना देना है।
तो यहाँ देखिए केक के ऊपर की टॉप बिल्कुल मेरी तैयार हो गई है। अब हम नीचे में भी थोड़ा सा डेकोरेट कर लेंगे। और कितनी प्यारी सी सिंपल सी डिज़ाइन हमने बनाई है और मेरा केक बहुत ही प्यारा लगेगा भी, क्योंकि सिंपल डेकोरेशन बहुत ही प्यारा लगता है। तो इस तरह से पहले हम चारों तरफ सर्किल एक बना लेंगे और अब इसके ऊपर जैसे हमने टॉप पे बनाया है फ्लावर, वैसे ही फ्लावर हम नीचे भी बना लेंगे। ये इस तरह से बना लेना है। नोज़ल को इस तरह रखेंगे और अपने साइड में खींच लेंगे तो प्यारा सा फ्लावर हमारा बन जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये डेकोरेशन पसंद आएगी तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe भी कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि मेरी आने वाली जो लेटेस्ट वीडियो है वो आपसे मिस ना हो। इसी तरीके से हमें पूरे में ये डिज़ाइन बना लेनी है। बहुत ही इजी तौर पे ये डिज़ाइन हमारी बनके तैयार होगी और केक भी हमारा बहुत ही प्यारा सा लगेगा। तो यहाँ पर हमारी डिज़ाइन पूरी कंप्लीट हो चुकी है और ये देखिए चारों तरफ बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन हमारी बन गई है, बहुत ही सिंपल सी डिज़ाइन। तो फ्रेंड्स, देखा आपने कि कितनी प्यारी सी डिज़ाइन हमने बहुत ही सिंपल सी बना के तैयार कर दी है और टॉप पे भी इसी तरीके से डिज़ाइन हम बनाएंगे। तो केक देखिए कितना प्यारा हमारा लग रहा है। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा शुगर बॉल डाल देंगे। तो मेरे पास ये वाइट कलर की थी, इसको भी हम डाल देंगे इस तरह से टॉप पर। इसके अलावा भी मेरे चैनल पे और भी केक की वीडियो अपलोड है, आप उसे भी देख सकते हैं। उसमें भी बहुत ही सिंपल सा डेकोरेशन हमने किया हुआ है। और अगर आपके पास शुगर बॉल नहीं है तो आप डेयरी मिल्क चॉकलेट ले लीजिएगा और उसको आधे घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दीजिएगा। और उसके बाद वो जो ग्रेटर होता है अदरक कद्दूकस करने वाला, बस उसी से चॉकलेट को ग्रेट करके और इसके टॉप पे डाल दीजिएगा, तो उससे भी केक बहुत ही प्यारा सा लगेगा। तो यहाँ पे केक हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये सिंपल सी डेकोरेशन पसंद आएगी तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल पे नए हैं तो Subscribe भी कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि मेरी जो आने वाली लेटेस्ट वीडियो है वो आपसे मिस ना हो। तो नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए बाय।